तो दोस्तो आज हम बात करेंगे कैसी शक्सियत की तो कि एक परफेक्ट रैक्स्ट रूच्छ एक्जाम्पल है उनका नाम है हनमन कायकवड हनमन सतारा डिस्टिक्ट में कोरे गाउ नाम के एक छोटे से गाउ में पैदा हुए थे और उनके पिताजी कोट में कलर्क की हैसियत से काम करते थे जब हनमन सिक्स्त क्रेंड में आये तब उनकी फैमली पूने सिटी में शिफ्ट हो गई और इसी दोरान उनके पिताजी की तबेद हद से ज़्यादा खराब हो गई तो इसी कारण वच हनमन की मदर ने एक मिंसिपल स्कूल में टीचिंग जॉब ले दिया और एक समय ऐसा भी आया जब हनमन की फादर के इलाज के लिए उनकी मदर को अपने कहने तक बेचने पड़े और उनकी फैमली के फाइनाइशल कंडिशन इतने खराब थे अब इस बाद से अच्छे से अंदाहर लगा पाएंगे कि उस समय हनमन को स्कूल जाने के लिए एक रुपे लगते थे और उनकी फैमली वो भी अफोर्ड नहीं कर पाती थी और आज हनमन के जजबे के वज़े से उनकी कमपनी भारत विकास सर्विसेस का टर्न ओवर थ्री हंड्रेड करोर रुपीज है बढ़ टैक दिन जब हनमन ने अपनी इस जोड़नी की शुरुआत की थी तब उनकी बजना तो कोई डिग्री थी और नहीं कोई बैंक बैदेंज और कुछ ही समय में हनमन अपने फादर को भी खो बैठे हनमन को अपनी एजुकेशन पूरी करने थे पर वह वह भी पूरी नहीं कर पर क्योंकि उस समय हनमन का परिवार सिर्फ उस टीचर की 2,300 रुपीज की सैलरी पे जीरा था और इस समय हनमन ले चीज़ें अपने हाथ में लेने की ठानी शुरुआत में उसे छोटे मोटे जॉब्स किये जैसे पेंटिंग और ट्यूशन देना हनमन की नाइफ सुधरने लगी थी और हनमन के गोल्स बहुत बड़े थे 1993 में हनमन ने भारत विकास प्रतिष्थान नाम की एक औरगिनाइजेशन की शुरुआत की और कुछ ही समय में बेल बाड़ी स्टेडियम में पात्वेश बनाने का इस औरगिनाइजेशन के पास एक अच्छा प्रोजेक्ट आया और फिर उसके तुरंद बाद उन्हें हिंडिका प्लांट से एक हाॉसकेपिंग कोट्रैक्ट मिला और आप ये जानके हैराम नहीं होंगे कि भारत विकास प्रतिश्थान ने पहले ही साल में 8,000,000 रुपियों का टर्नोवर चोड़ा और उसके ही अगले साल यानि दूसरे साल में भारत विकास प्रतिश्थान का टर्नोवर 56,000,000 रुपीज तक बढ़ गया था 1999 में हनमन ने भारत रिकास प्रतिष्थान का नाम चेंज करके भारत रिकास सर्विसिन रख दिया और बीवी जी को अपना फर्स्ट मेकिनाइज़ क्लीनिंग कॉंट्राक्ट इल्डिका प्लान्ट के द्वारा मिला देखते ही देखते डाइंगलोर, चिन्नाई, हैदराबाद से लेकर बीवी जी ने पूरा साउथ कॉंकर कर लिया था 2003 में उनका अनुवल टॉर्नोवर फोर क्रोर रुपीस तक पहुँच गया था 2004 बीवी जी गॉट इस बिकेट स्प्रेग वो था पार्लिमेंट हाउस को मेंटेन करना बीवी जी को आखिर जो अपॉर्चनिटी चीए थी वो मिली गई MPs को उनका काम इचना अच्छा लगा कि उन्होंने त्राइम मिनिस्टर की रेसिदेंस को क्लेनिंग कॉंट्रैक्ट भी बीवी जी को देने का ही फैदला किया प्राइवल सेक्टर में भी हनमन्त की कंपनी की घ्रोध पीछे नहीं रही बजाज, महिंद्रा, अशोक लीलन, ह्युन्डाइ, वोक्सवागन, फियाज, उल्टीसी, आईटीसी ये बीवी जी के कुछ बड़े क्लाइन्स है अज बीवी जी की आरत के बारा राज्यों में 22 लोकेशन्स पर गार्चेश है और इसके ही साथ बीवी जी तीन सो छोटी मोटी और्गराजेशन्स के दाथ भी काम करती है इतना ही नहीं, हनमन्द ने महराश्ट्र में 6 टेमपल्स को डेली बेसिस पे मेंटीन करने का टास्क भी दिया है जो हनमन्द बिना कोई फीज लिए करते है तो दोस्तों, हनमन्द का नेवर किवप अटिक्योड अपने आप में विश्वास रखना और अपने तीम को साथ ले जाना इस असाधारण अनोखी जर्नी को पॉसिबल करता है और हमें इंस्पायर करता है nou thankyou guys for watching and please do subscribe my channel for more such stories about aunts and heroes hit the like icon if you loved this video and int є ज्टो जड़े gewoon a comment in the comment section below to suggest on home to make my next video thankyou why